Hey everyone, good morning. So सुबह के बज रहे हैं अभी सात और अभी मैं उठ चुकी हूँ और आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ अपने मॉर्निंग का रूटीन। तो अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा है दिल्ली में, दो चार दिन से तो कुछ ज़्यादा ही ठंडा हो रहा है। तो सुबह उठते ही सबसे पहले मैं जाती हूँ किचन में और सबसे पहले मैं लेती हूँ एक पानी का गिलास गर्म और उसके बाद मुझे चाहिए होती है चाय। चाय के बिना मैं अपनी मॉर्निंग स्टार्ट नहीं कर सकती, बहुत ज़्यादा मुझे क्रेविंग होती है चाय की, उसको मैं छोड़ ही नहीं सकती। तो आज है सैटरडे और आज आव्यान की भी छुट्टी है, हस्बैंड की भी छुट्टी है। तो अभी भी मेरे साथ उठ गया था और वो मेरे साथ ही उठ जाता है, बिल्कुल भी लेट नहीं करता मॉर्निंग में। हस्बैंड हमसे पहले उठ जाते हैं क्योंकि उनको आदत है सुबह जल्दी उठने की।
हाय, अभी क्या कर रहे हो? खेल रहे हो आप? देखो इसने क्या किया हुआ है, सारी ड्रॉर की चीज़ें बाहर निकाली हुई है। Say good morning to all.
Good morning.
ढंग से बोलो ना, ऐसे थोड़ी बोलते हैं गुड मॉर्निंग।
Good morning. पर मैं अभी चीज़र ढूंढा, पता नहीं मिलती नहीं है। तो
सीजर का क्या करोगे सुबह सुबह?
मुझे काम है।
काम है आपको?
हाँ।
अच्छा, क्या काम है?
कि मुझे एक चीज़ तो आती तो मतलब चार बार बनाना है।
ओके ओके।
चार।
तो ये बन रही है मेरी चाय और सर्दियां हैं तो चाय हम दो तीन बारी सुबह का जो टाइम होता है उसमें ले लेते हैं। और ये मैं खेल रही थी थोड़ा अभी के साथ, वो थोड़ा सा रो रहा था किसी चीज़ के लिए, परेशान हो रहा था, बार बार कह रहा था कि गोदी ले लो, गोदी ले लो। और इसके बाद चाय पीने के बाद मैं पहले प्लांट्स को देखती हूँ कि कौन-कौन से प्लांट्स को यहाँ पे पानी की ज़रूरत है। और विंटर सीज़न में ज़्यादा प्लांट्स को पानी की ज़रूरत नहीं होती है, पाँच छः दिन में एक ही बारी देना होता है, वो भी बहुत कम ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनको इतने दिन में भी ज़रूरत हो जाती है। जो हैंगिंग वाले प्लांट्स हैं उनको भी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, दस से ग्यारह दिन में एक बार ही देना होता है पानी। तो आज मैं जा रही हूँ शाम को गांव, तो आज मैं सारे प्लांट्स अच्छे से चेक कर रही हूँ ताकि हस्बैंड को पानी की देने की ज़रूरत ना पड़े। और मैं आ जाऊँगी तीन चार दिन में गांव से। और अभी और हस्बैंड यहीं पे रह रहे हैं, मैं जा रही हूँ आज अकेले, तो इसलिए मुझे सारा आज ऐसे सेटअप करना है कि तीन चार दिन तक इनको ज़्यादा परेशानी ना हो घर की। तो गांव में है कालिंका का जतोड़ा बोलते हैं हमारे यहाँ पे, आई मीन मेला होने वाला है, काली माँ की पूजा होने वाली है बहुत बड़ी, तो उसमें मैं जाने वाली हूँ। और हम निकलेंगे आज रात को यहाँ से। और अभी की तबीयत ठीक नहीं है इसलिए उसको लेके मैं नहीं जा रही हूँ क्योंकि गांव में भी बहुत ज़्यादा ठंडा है अभी। तो चाय पीने के बाद मैं सबसे पहले यहाँ पे बनाऊंगी बेड। और ये मेरा डेली का रूटीन है कि चाय पीने के बाद किचन हल्का सा साफ़ कर देती हूँ ऊपर ऊपर से, और आज सैटरडे है तो नाश्ता हम बाद में सोचेंगे कि क्या करना है, क्योंकि हल्का ही कुछ बनाना होता है। सैटरडे संडे में ज़्यादा बर्डन नहीं लेती नाश्ते का, तो इसलिए। और यहाँ पे बेड बना के और ऊपर से जितनी भी क्लीनिंग करनी होती है घर की, मैं सबसे पहले वो कर देती हूँ। उसके बाद झाड़ू पोछे में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, बहुत ईजी हो जाता है वो चीज़ करना। तो यहाँ पे आव्यान बीच बीच में मेरी हेल्प कर रहा था और ये सब बिगाड़ा भी एक्चुअली उसी ने है। आ, सारे ड्रॉर की चीज़ें बाहर निकाल देता है, दूसरे वाले रूम में कोई नहीं जाता, उस रूम का यूज़ भी नहीं होता, लेकिन उसके बाद भी वो रूम बहुत ज़्यादा गंदा होता है क्योंकि वो इधर से उधर कूदता रहता है, कभी पिलो इधर फेंक देगा, कभी कपड़े फैला देगा, कभी कुछ कर देगा, तो बच्चों के साथ ये हो ही जाता है। और ये मेरा डेली का रूटीन है कि मुझे डेली दोनों रूम पहले साफ़ करने होते हैं और उसके बाद ही मैं और चीज़ें साफ़ करती हूँ। तो इसके बाद आएगी लिविंग रूम की क्लीनिंग की बारी और लिविंग रूम में भी कुशन इधर से उधर फैला देते हैं ये लोग, और जो सोफ़े के कवर लगे हुए हैं उनको भी इधर से उधर कर देते हैं, तो उनको पूरा सेट करना होता है। और इसी में मेरा आधा से पौने घंटा मेरा ऐसे चला जाता है इसको सही करने में। लेकिन इसके बाद झाड़ू जो झाड़ू पोछे में मतलब बहुत कम टाइम मुझे लगता है। तो अब है बारी लिविंग रूम की, और लिविंग रूम में आप देख सकते हो कुशन कैसे फैला रखे हैं, सारे सोफ़े के कवर उथल पुथल कर रखे हैं, तो इनको मुझे पूरे अच्छे से सेट करना होता है। और एक बार ये हो जाए ना तो फिर ये काम थोड़ा सा ईजी हो जाता है मेरे लिए।
और घर को हमेशा अगर आपको क्लीन रखना है ना तो उसके लिए हमें कुछ आदतें हैं जो हमेशा ही अपनानी चाहिए। लाइक अगर आपको कभी भी अपना घर मैसी लगता है तो आप उसी टाइम उसको ठीक कर दीजिए। हम क्या करते हैं कि मॉर्निंग टाइम में एक बार ही झाड़ू पोछा कर लेते हैं और फिर सोचते हैं कि नेक्स्ट डे ही होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी हमें नहीं करना चाहिए। एक आदत हमको बना लेनी चाहिए कि जब भी हमको कोई चीज़ फैली हुई लगे तो उसी टाइम ठीक कर दो, या फिर जिस जिस चीज़ को भी हम जहाँ से भी उठा रहे हैं उसको वापस उसी ही जगह पे रख दो। तो इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है घर को ऑर्गेनाइज रखने में और क्लीन रखने में भी। तो मेरी एक आदत है कि मैं जब भी मुझे ऐसा कुछ लगता है तो मैं उसी टाइम क्लीन कर देती हूँ, इससे घर ना कभी फैला हुआ नहीं लगता। तो कभी भी कोई भी आ जाए तो आपको कोई दिक्कत फिर होती ही नहीं है, घर हमेशा ही साफ़ सुथरा मिलता है।
तो रूम साफ़ करने के बाद मैं सारे खिड़की दरवाजे घर के खोल देती हूँ और वेंटिलेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है घर के लिए। तो सुबह सुबह जो हवा होती है वो बहुत अच्छी लगती है। और इसके बाद मैं डाल देती हूँ मशीन में ये कपड़े, ताकि जब तक मैं और काम करूँ ये मशीन में कपड़े धुल जाए और फिर मुझे इसको सिर्फ छानना है और उसके बाद इसको ड्रायर में डालना होता है। तो डेली का मेरा यही होता है, जब भी मशीन मेरी लगती है तो मैं ऐसे ही करती हूँ, पहले ही लगा देती हूँ ताकि जब तक मैं और काम करूँ तब तक ये सब हो जाए, तो इसमें और टाइम वेस्ट ना हो मेरा। और इसके बाद मैं लगा रही हूँ यहाँ पे झाड़ू, सारे घर में मैं अच्छे से झाड़ू मार देती हूँ और उसके बाद मैं पोछा लगाऊंगी।
और मेरे ख्याल से घर को साफ़ रखने के लिए ना हमको डेली क्या करना चाहिए कि एक एरिया आप ले लीजिए, उसका आप डीप क्लीनिंग कर लीजिए, और ऐसे में ना फिर बर्डन नहीं पड़ता एकदम से कि पूरे घर को फिर साफ़ करना पड़ेगा, और घर भी हमेशा ही साफ़ सुथरा रहता है।
और पोछा लगाते टाइम जो फिनाइल की खुशबू आती है ना, वो मुझे बड़ी अच्छी लगती है। इतनी अच्छी उसकी स्मेल होती है, पूरा घर एक तो साफ़ सुथरा ऊपर से बहुत फ्रेश सा फील होता है। और पोछा मैं क्या करती हूँ कि हफ़्ते में एक दो बारी मोप से लगा लेती हूँ और बाकी जो दिन होते हैं उसमें हाथ से लगा लेती हूँ, क्योंकि हाथ से लगाने में जो क्लीन होता है ना घर, वो ऐसे नहीं हो सकता। तो ये तब होता है जब मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही होती है तो मैं इसका यूज़ कर लेती हूँ। और ये क्लीन हो चुका है पूरा घर और अब बारी है मेरी ऑयलिंग करने के बालों में।
तो हो चुका है मेरा पूरा क्लीन हो चुका है घर और अब बारी है बालों में ऑयलिंग करने की, क्योंकि बहुत टाइम हो गया था और आज मुझे वॉश भी करना है, तो इसलिए मैं सोची हूँ कि एक घंटे पहले ही मैं इनको ऑयल कर लूँ। तो तब तक जब तक कपड़े मैं धोती हूँ तब तक ये अच्छे से इसमें ऑयलिंग भी हो जाएगी और उसके बाद मैं इसको वॉश कर दूँगी। तो यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैं ये Mars by G G S oil और इसमें है आपका अनियन ऑयल है, भृंगराज ऑयल है, टी टी ऑयल है, ब्रह्मी ऑयल है, जोजोबा ऑयल है। और क्योंकि बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है इसलिए तो इसलिए मैं अभी इसको यूज़ कर रही हूँ। तो इससे थोड़ी बहुत बहुत ज़्यादा नहीं बोल सकती, लेकिन बहुत कम इससे फ़र्क पड़ा है, मुझे इतना नहीं लगा इससे ज़्यादा अच्छा ये, बट ठीक है। अभी जब हेयर फॉल होता है ना तो हम कुछ भी ट्राई करने को रेडी होते हैं, तो वही वाली बात है।
तो कपड़े मैंने धो दिए थे, नहा भी लिया है और अब बारी है पूजा करने की। तो ये मेरा डेली का रूटीन है कि नहा धो के सबसे पहले मैं करती हूँ पूजा और उसके बाद ही मैं बनाती हूँ ब्रेकफास्ट। और हमारे घर में ये पहले से ही आदत है सबकी कि पहले नहा धो के पूजा करके उसके बाद ही ब्रेकफास्ट करते हैं सारे के सारे। और अब बारी है self care की, तो डेली मैं खुद को 10 से 15 मिनट तो देती हूँ इस चीज़ के लिए। और हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी स्किन का भी ध्यान रखें, हम अपना भी ध्यान रखें। घर का काम तो हमेशा होता ही रहता है, वो तो हमें करना ही है, लेकिन साथ में हमें अपना भी ध्यान रखना चाहिए जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और यहाँ पे सबसे पहले मैं करती हूँ फेस वॉश, then use करती हूँ टोनर, मॉइस्चराइज़र एंड सनस्क्रीन, जो कि मेरा डेली का रूटीन है। तो टोनर मैं करती हूँ प्लम का यूज़, क्योंकि ये एक्ने प्रोन स्किन के लिए है, ऑयली स्किन के लिए है और मेरी बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है, एक्ने प्रोन स्किन है, इसलिए मुझे ये बहुत अच्छे से सूट करता है और मुझे काफ़ी अच्छा भी लगता है। उसके बाद मैं लगाती हूँ मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र में मैं प्लम का ही यूज़ करती हूँ, वो भी काफ़ी अच्छा है, बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है वो वाला, क्योंकि एक तो जेल बेस है, बहुत लाइट वेट होता है, तो काफ़ी अच्छा है। और उसके बाद मैं करती हूँ सनस्क्रीन यूज़। तो सनस्क्रीन में मैं लेती हूँ न्यूट्रोजीना की एस पी एफ फिफ्टी है, मुझे काफ़ी सूट करती है तो इसलिए मैं इसको यूज़ करती हूँ। और हम सब में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सोचते हैं कि विंटर सीज़न में सनस्क्रीन की ज़रूरत नहीं होती है, तो सनस्क्रीन हमें हमेशा ही लगानी चाहिए। जितनी हमें समर सीज़न में ज़रूरत होती है उतनी ही हमें विंटर सीज़न में भी होती है, तो हमेशा ही यूज़ कर लेना चाहिए।
और आज सैटरडे है तो ब्रेकफास्ट में मैं बनाने वाली हूँ मंडवी की रोटी और चटनी, घी और चाय। ये मेरा फेवरेट ब्रेकफास्ट है। इनफैक्ट ये हम सबका फेवरेट ब्रेकफास्ट है। आव्यन को भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ऐसे चटनी के साथ, घी के साथ और ऐसे रोटी खाना। यहाँ पे शायद इसको रागी की रोटी बोलते हैं, जो कि हम सबके लिए, खासकर बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनको हम बहुत ज़्यादा इसको हमें देना चाहिए। तो हमारे यहाँ का पहाड़ियों का ये फेवरेट ब्रेकफास्ट है और ये रेडी हो चुका है हमारा नाश्ता और ये लेके जा रही हूँ मैं अभी के लिए और अभी से पूछते हैं चलिए कि कैसे लगता है उसको, तो वो बताएगा।
कैसा लग रहा है आपको?
टेस्टी है वैसे।
टेस्टी है? ओके। चटनी भी खा रहे हो आप?
हाँ।
ओ भाई <laughs> मिर्ची नहीं लग रही आपको?
इतनी ज़्यादा नहीं लगी वैसे मैं चटनी खा लेता हूँ मिर्ची वाली मुझे मिर्ची नहीं लगती।
चाय?
चाय तो पी लूँ था।
लो फिर ठंडी करने के लिए रख दी।
यहाँ पे मैं आई हूँ छत पे कपड़े डालने के लिए और छत पे बहुत अच्छी धूप आ रखी है इस टाइम पे और नीचे क्योंकि कपड़े ना सूखते नहीं है बिल्कुल भी, तो इसलिए छत पे ही हमें डालने होते हैं। और यहाँ पे रॉक्सी भी बैठा हुआ है साथ में। तो फाइनली काम हो गया है सारा ख़त्म और उसके बाद मैं अपने हाथ और पैर पे दोनों पे लगाऊंगी अच्छे से क्रीम और करूँगी मसाज, क्योंकि इसके बाद बहुत देर तक कोई काम नहीं होता है। अब सीधा दिन का लंच करना है और इसके बाद कराऊंगी मैं अभी को थोड़ा होमवर्क, क्योंकि आ, कल सॉरी आज मैं जा रही हूँ तो हस्बैंड नहीं कर पाएंगे इतना, तो क्योंकि उनको सब कुछ देखना पड़ेगा, तो होमवर्क मैं उसको अभी करा देती हूँ ताकि उनके लिए बर्डन ना पड़े। और इसके बाद करेंगे सीधा लंच की तैयारी। तो अभी बहुत ज़्यादा टाइम है उसमें और इस बीच में करेंगे बहुत सारे काम। तो अभी मुझे बहुत सारी पैकिंग भी करनी है और और भी बहुत सारे काम हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा होगा। ये था मेरा डेली का morning routine. I mean daily वैसे इतना ही होता है, कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं होता इन चीज़ों में। हाँ, बस कपड़े कभी हो जाते हैं कभी नहीं होते, तो बस इतना ही होता है। तो जल्दी मिलती हूँ नई वीडियो के साथ और नई वीडियो जो आएगी ना वो आएगी नेक्स्ट टाइम गाँव की। तो गांव की वीडियो में आपको मैं मिलूँगी और आ, कोशिश करूँगी कि वहाँ पे बहुत सारा मैं शूट करने की कोशिश करूँ, क्योंकि बहुत लोग आने वाले हैं, बहुत लोगों से मुलाकात होने वाली है। तो चलिए बने रहिएगा मेरे साथ और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो अपना ध्यान रखिए और अपनों का भी ध्यान रखिए। बहुत ज़्यादा ठंड है तो ठंड से बचे रहिए। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।